दोस्तो अगर एक Black Panther और एक शेर के बीच लड़ाई हो जाती है तो इस लड़ाई का विजेता कौन बनेगा जहाँ एक तरफ शेर जंगल का राजा होता है वही दूसरी तरफ Black Panther को Master of Stealth कहा जाता है यानि कि Black Panther छिपकर हमला करने में माहिर होते है तो अगर ये दोनों जानवर कभी एक दूसरे के सामने आ जाते है और इन दोनों के बीच लड़ाई हो जाती है तो इस लड़ाई में किस की जीत होगी इसी का पता हम आज के इस वीडियो में लगाने वाले हैं तो आज के ये वीडियो पूरा जरूर देखे लेकिन उससे पहले आप हमें कमेंट में ये बताईए कि आपके हिसाब से इस लड़ाई में कौन जीतेगा शेर या फिर Black Panther दोस्तो अगर आपने मेरे Tiger और Black Panther वाली वीडियो देखी है तो आपको ये पता होगा कि Black Panther कोई अलग प्रजाती नहीं है ये दर असल लेपर्ड और जेगवार ही होते है बस इनका कलर ब्लेक होता है अब जैसा कि हम लोग जानते है कि Black Panther असल में लेपर्ड और जेगवार ही प्रजाती है एक African Lion की shoulder height 4 feet तक हो सकती है male African Lion 10 feet लंबे होते है जिसमें इनका 3 feet लंबा पूज भी शामिल है और साथी इनका वजन 150-250 kg तक हो सकता है वही अगर Asian Lion की बात करे तो ये African Lion के मुकाबले छोटे हुआ करते है इनकी लंबाई 9 feet तक हो सकती है और इनकी shoulder height 3.5 feet होती ह एक male Asiatic Lion का वजन 160-190 kg के बीच होता है अब बात करते है जेगवार के बारे में जेगवार अमरिका का सबसे बड़ा फी लायन है ये किसी leopard की तुलना में ज्यादा ताकतवर और टफ होता है male Jaguar जो की size के मामले में किसी female से बड़े होा करते है उनकी लंबाई 5.6 feet से लेकर 9 feet तक हो सकती है और इनकी पूच 2 feet लंबी होती है साथी इनकी shoulder height 2.6 feet तक होती है एक वयस्क male Jaguar का वजन 100-150 kg तक हो सकता है size के मामले में tiger और lion के बाद जेगवार दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी बिल्ली है तो जैसा कि हमने देखा कि size और वजन के मामले में share किसी channel animal है यानि कि ये रात के समय ज्यादा active रहते है और ये ज्यादातर शिकार रात के समय ही करते है वैसे तो ये दिन के किसी भी समय शिकार कर सकते है लेकिन ये रात को शिकार करना ज्यादा पसंद करते है क्योंकि इस दोरान इने शिकार करने में काफी आसानी होती है शेर दि में मौझूद सभी मेंबर्स एक दूसरे से रिलेटेड होते है वही दूसरी तरब जेगवार एक सॉलिटरी एनिमल है यानि कि यह अपना ज्यादा दर समय अकेले रहता है ब्लैक पेंथर दिखने में दूसरी बिल्लियों से बिल्कुल अलग होता है इसलिए इनका नेचर भी बाकी बिल्लियों से काफी अलग होता है ब्लैक पेंथर अपने काले रंग की वज़े से आसानी से दूसरे जानवरों को दिखाई नहीं देता इसलिए इन्हे इन्हे गोस्ट ओब दा जंगल भी कहा जाता है ब्लैक पेंथर बहुती इंटेलिजन्ट और फूर्तिले जानव होते है और ये रात के समय ज्यादा एक्टिव रहते है और ये दिन में बस पेड़ों के उपर चड़ कर वही पर सोते हुए बिताता है ब्लैक पेंथर पेड़ों के उपर चड़ने में माहिर होते है और ये यही पर से अपने शिकार पर नज़र रखता है दोस्तो लायन जिन इलाकों में रहा करते है वहाँ पर ये एपेक्स प्रेटेटर होते है और ये छोटे जानवरों से लेकर बड़े जानवरों का भी शिकार कर सकते है ये जिन जानवरों का शिकार करते है उनका वजन 190 से 550 किलो तक हो सकता है शेर आम तोर पर जीबरा, अफरिकन बफलो और जिराफ जैसे जानवरों का शिकार करता है एक अकेला शेर जीबरा और विल्डर बिस्ट जैसे जानवरों का शिकार तो कर सकता है लेकिन बफलो और जिराफ जैसे जानवरों का शिकार करने के लिए ये एक साथ मिल कर काम करते ह शेर अपने जबडों की मदद से 650 PSI के प्रेशर के साथ काट सकता है और ये 80 किलोमेटर पदिघंटा की रफ़तार से भाग सकता है साथी ये 10 फीट तक जम कर सकता है शेर इतने ताकदवर होते है कि ये अपने जबडों की मदद से 1000 किलो से भी ज्यादा का वजन उठा सकता है इन सब के अलावा एक शेर अपने पंजों की मदद से 180 किलो के फोर्स के साथ वार कर सकता है जो किसी शिकार को बुरी तरह से घायल करने के लिए काफी है शेर के दात काफी मजबूत और शार्फ होते है इनके पास 4 कैनाइन दात होते है जिनकी लंबाई 7 सिंटीमिटर तक ह हो सकती है इनके दात शिकार के बौड़ी को चीर डालने के लिए और हड्यों के टुकडे करने के लिए बनी होती है दूसरी तरफ ब्लैक पेंथर भी अपने इलाके में सबसे खतरनाक शिकारी होते है ये अपनी बौड़ी के काले रंग और पीली आखों के साथ एक माहिर श जिवों से लेकर हिरन जैसे बड़े जिवों का भी शिकार कर सकता है ये भूक लगने पर अपने सामने आने वाले किसी भी जानवर का शिकार कर सकता है एक रिसर्च से ये पता चला है कि ब्लैक जैगवार 85 अलग-अलग प्रजाती के जानवरों का शिकार कर सकता है ब्लैक किलोमेटर पदीघंटा की रफतार से उसका पीछा करता है ब्लैक पंथर दूसरी बड़ी बिल्यों की तरह अपने शिकार के गर्दन पर नहीं काटता बलकि वो उसके सकल के पिछले हिस्से को पकड़ लेता है आपको बता दू कि एक जेगवार का बाइट फोर्स उसके साइस की हिसाब से सभी बड़ी बिल्यों में सबसे ज्यादा होता है इनका बाइट फोर्स 1500 PSI तक हो सकता है साथी इनके पंजों में मौझूत नाखोन 5 सेंटिमीटर तक लंबे हो सकते है जिनकी मदद से ये अपने शिकार को मजबूती से पकड़े रखते है और इनके नाखोन इने पेड़ पर चड़ने में मदद करते है दोस्तों शेर एशिया और अफरीका के सवाना में रहा करते है और वही दूसरी तरह ब्लैक जगवार अमेरिका के जंगलों में रहा करते है इसलिए ये दोनों जानवर कभी एक दूसरे के सामने नहीं आएंगे लेकिन अगर हम ऐसा मान लेते है कि ये दोनों जानवर किसी तरह एक दूसरे के सामने आ जाते है तो ऐसे situation में इन दोनों के बीच ये लड़ाई दो जगाओ पर हो सकती है या तो ये लड़ाई जंगल में होगी या फिर सवाना में अगर ये लड़ाई सवाना में होती है तो यहाँ पर शेर के पास ज्यादा advantage होंगी क्योंकि यहाँ पर वो खुद को आसानी से चिपा सकता है और black panther के उपर हमला कर सकता है जिससे black panther को बचने का भी मौका नहीं मिल पाएगा वैसे तो शेर का white force जेगवार के मुकाबले काफी कम होता है लेकिन यह size और वजन के मामले में जेगवार से काफी आगे होता है इसलिए जब शेर black panther के उपर हमला कर देगा और उसे अपने पंजो और दातों से पकड़ लेगा तब black panther का इस लड़ाई में जीत पाना नामुम्किन हो जाएगा इसके अलबा black panther खत्रों से बचने के लिए पेड़ो पर चड़ जाते है लेकिन सवाना में पेड़ो की संक्या काफी कम होती है इसलिए वो शेर से भाग भी नहीं पाएगा जब शेर अपने 7 cm लंबे पंजो को black panther की body में धसा देगा तो वो बुरी तरह से खायल हो जाएगा और फिर शेर उसके गरदन पर काट कर उसे इस लड़ाई में हरा देगा वही अगर ये लड़ाई जंगल में होती है तो यहाँ पर black panther के पास ज्यादा advantage होंगी वो पेड़ो के उपर बैट कर शेर के उपर नज़र रखेगा और जैसे ही शेर बिल्कुल उसके नीचे होगा तो वो तुरंथ शेर के उपर हमला कर देगा लेकिन पहले हमला करने के बाद भी black panther के लिए शेर को हरा पाना मुश्किल होगा क्योंकि वो शेर के सकल के पिछले हिस्से को काटने की कोशिश करेगा लेकिन वो वहाँ पर अच्छे से पकड नहीं बना पाएगा और शेर आसानी से छूट जाएगा और पलेट कर black panther के उपर हमला कर देगा इसलिए हम ऐसा कह सकते है कि चाहे या लड़ाई सवाना में हो या फिर जंगल में दोनों ही सिचुएशन में शेर के जितने के चांसेश ज्यादा है और इन दोनों की लड़ाई में 90% केसेश में शेर की ही जीत होगी आपको इस बारे में क्या लगता है कमेंट जरूर करे दोस्तों अगर आपको इसी तरह की और वी वीडियो देखनी है तो स्क्रीन पर दिखाए गए किसी एक वीडियो पर क्लिक करे और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करे इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आपका धन्यवाद